झारखंड में जमीन घोटाले में हुई कथित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने कल झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन के दिल्ली स्थित आवास पर छापेमारी की। इस दौरान सीएम हेमंत तो मौके पर नहीं मिले, लेकिन ईडी टीम ने बंगले से भारी मात्रा में नकदी बरामद की। ईडी अधिकारियों के मुताबिक हेमंत सोरेन के बंगले से 36 लाख रुपए नकद बरामद किए गए। साथ ही दो लग्जरी कारें भी जब्त की गई हैं। ईडी ने दक्षिण दिल्ली स्थित हेमंत सोरेन के बंगले पर छापेमारी की। करीब तेरह घंटे तक सोरेन के बंगले पर ईडी की टीम मौजूद रही। झारखंड में जमीन घोटाले में हुई कथित मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में पूछताछ के लिए ईडी की टीम हेमंत सोरेन के बंगले पर पहुंची थी। ईडी ने बंगले से नकदी के साथ ही हरियाणा नंबर की बीएमडब्ल्यू कार और एक अन्य कार के साथ ही कुछ अहम दस्तावेज भी बरामद किए। आपको बता दें कि जमीन घोटाले में पूछताछ के लिए ईडी हेमंत सोरेन को कई बार समन जारी कर चुकी है। हालांकि कई समन जारी होने के बाद भी हेमंत सोरेन ईडी के सामने पेश नहीं हुए। पिछले दिनों ईडी टीम ने हेमंत सोरेन से रांची स्थित उनके सरकारी आवास पर कई घंटे पूछताछ की थी। इसके बाद ईडी ने फिर से समन जारी कर 29 या 30 जनवरी को पूछताछ के लिए पेश होने को कहा था। शनिवार को हेमंत सोरेन के दिल्ली पहुंचने की जानकारी मिलने के बाद ईडी की टीम दिल्ली स्थित हेमंत सोरेन के आवास पर उनसे पूछताछ के लिए पहुंची थी, लेकिन हेमंत सोरेन वहां भी नहीं मिले। इधर हेमंत सोरेन ने ईडी को बताया कि वो रांची स्थित आवास पर मिलेंगे। वहीं झारखंड की सत्ताधारी पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा ने अपने सभी विधायकों को रांची नहीं छोड़ने को कहा। जेएमएम ने राज्य के मौजूदा राजनीतिक हालात पर चर्चा के लिए रांची में अहम बैठक भी बुलाई। वहीं दूसरी ओर भाजपा ने झारखंड सीएम हेमंत सोरेन को भगोड़ा बताया है। साथ ही सीएम के बारे में जानकारी देने वाले को ग्यारह हजार रुपए इनाम देने का भी ऐलान किया। भाजपा ने सीएम पर झारखंड प्रदेश की इज्जत मिट्टी में मिलाने का भी आरोप लगाया।
ये बेबुनियाद आरोप लगाना भाजपा का काम है। तमाम नेता सिर्फ चाहते हैं कि किसी भी तरह से हमारे देश में जनता द्वारा चुनी हुई सरकार को डिस्टर्ब किया जाए, लोकप्रिय मुख्यमंत्री और मंत्रियों को परेशान किया जाए। अगर कोई व्यक्तिगत काम से कहीं जाता है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हमेशा वो सब कुछ बता के जाए। हर एक का अपना व्यक्तिगत जीवन भी होता है और उन्होंने आज जाके बापू वाटिका में माल्यार्पण किया और सबसे के साथ उन्होंने मीटिंग भी की। अब एक दिन के अंदर वो कहीं अगर जाते हैं तो कोई ज़रूरी थोड़ा है कि आ, सबको बोलकर जाया जाए। और इसके लिए अगर आप कह रहे हैं कि मिल नहीं रहे हैं, जिस तरह से हल्ला कर रहे थे भाजपा के लोग, तो ये तो आपके तंत्र का आ, मतलब ये है कि आपने क्यों नहीं पता किया। उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी आ, जिस पर है हाँ, वो सुरक्षा में इतनी लापरवाही या चूक क्यों हुई कि वो लापता रहे, अगर आप कह रहे हैं, जबकि हम लोग इसे नहीं मानते, वो व्यक्तिगत कारण से अगर कहीं गए हैं तो इस पर नज़र रखना किसका काम था? उनके सुरक्षा कर्मियों पर था, सरकारी एजेंसियों का था, केंद्र सरकार का था। तो केंद्र सरकार कर क्या रही थी कि भाई वो गायब रहे या अपने निजी काम में गए, तो उनको पता नहीं है। तो ये तो हम उनसे उल्टा सवाल करना चाहते हैं कि आप क्या कर रहे थे कि आपको जानकारी नहीं मिली कि वो घर कैसे पहुंचे।